नमस्कार, एक बार फिर से मैं आप सभी के सामने उपस्थित हूँ बेहद महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। आज हम बात करने वाले हैं मैरिटल अफेयर की। देखिए, भारत में इसको लेकर के कोई भी कानून वर्तमान में मौजूद नहीं है, लेकिन दिल्ली हाईकोर्ट ने एक निर्णय सुनाया था जिसमें जो मैरिटल आपका रेप है उसको बताया था कि हाँ ये गलत है और इसको लेकर के सजा का प्रावधान जो है उसके बारे में भी बात करी थी। लेकिन मामला ये पहुंच जाता है सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट से मामला जो जाता है केंद्र सरकार के पास, और केंद्र सरकार का कहना है कि ये जो मामला है ये व्यक्ति का निजी मामला है और इसमें कोर्ट कोई भी फैसला नहीं ले सकता है। आखिर ऐसा क्यों कहा गया, क्या ये निजी मामला है? बहुत सारे ऐसे निजी मामले हमारे होते हैं जो कोर्ट जाते हैं, ठीक है, जिनके बारे में हम डिस्कस करते हैं। हमारे मौलिक अधिकारों का यदि उल्लंघन होता है तो हम सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट जाते हैं। तो ये अगर हमारा निजी मामला है और इसको लेकर के यदि कोई प्रॉब्लम है तो हम कोर्ट जा सकते हैं, लेकिन केंद्र सरकार ने ऐसा क्यों कहा कि हम इसको लेकर के कोर्ट नहीं जा सकते? रीजन ये था कि यहाँ पर बोला गया कि ऑलरेडी यहाँ पर marital rape से संबंधित और अदर जो प्रावधान है, जिसमें क्रूरता की बात कही गई है, मारपीट की बात कही गई है, दहेज उत्पीड़न की बात की गई है, यदि ऐसा कोई भी चीज देखने को मिलती है किसी व्यक्ति के शादीशुदा जीवन में, यदि उसके साथ कोई अपराध हो रहा है तो उसको लेकर के ऑलरेडी धाराएं बनाई हुई हैं, ठीक है। अब हमें इसके लिए अन्य धाराओं की आवश्यकता नहीं है, अन्य सजाओं की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी सजा भारत में मौजूद है। यदि बात की जाए वर्तमान में मैरिटल अफेयर को लेकर के भारत में कोई कानून है तो नहीं है, क्योंकि भारत में इसको वर्तमान में अपराध नहीं माना जाता है। चलो इसी पर डिटेल एनालिसिस करते हैं और देखते हैं आखिर ऐसा क्यों है, कौन-कौन से ऐसे विश्व में देश हैं जहां पर आपका जो marital rape है उसको रेप की कैटेगरी में रखा जाता है और साथ ही साथ इसको लेकर के कानून बनाए गए हैं, और भारत में क्यों नहीं बनाया जा रहा है, क्यों इसे कहा जा रहा है कि ये किसी व्यक्ति का पर्सनल मामला है, निजी मामला है। शुरुआत कर लेते हैं आज के वीडियो की, एंड तक जरूर देखिएगा। मेरा नाम है प्राची मिश्रा और sanskriti ias के इस प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। चलिए आगे आ जाते हैं भाई, लेकिन इससे पहले आप सभी के लिए सूचना भी है। आप सभी जानते हैं नवरात्रि चल रही है, तो इसी शुभ अवसर पर आपको 75% का डिस्काउंट मिल रहा है 5 टू 10 अक्टूबर, तो आप जल्द से जल्द इसका लाभ उठा सकते हैं। अब देखते हैं न्यूज क्या थी। Marital rape को अपराध कहने के खिलाफ केंद्र सरकार, सुप्रीम कोर्ट से कहा ये कानूनी नहीं सामाजिक मुद्दा है। अब ये क्यों कहा जा रहा था निजी, क्योंकि इसको केंद्र सरकार मानती है कि ये कानूनी मुद्दा नहीं है, इस पे कानून बनाने की आवश्यकता नहीं है, ये सामाजिक मुद्दा हो जाता है, समाज से जुड़ा हुआ ये मुद्दा हो जाता है, ठीक है, आपके अधिकार क्षेत्र में ये नहीं आता। और जितने भी उनका कहना था कि इस तरीके के, के सामाजिक मुद्दे हैं ये आपके अधिकार क्षेत्र में नहीं आते। अच्छा, कौन से किन पर जो है सुप्रीम कोर्ट कोई भी कानून नहीं बना सकता, जो नीतिगत मुद्दे होते हैं।
नीतिगत मुद्दों पर निर्णय लेने का अधिकार किसका होता है? केंद्र सरकार का होता है। जब भी कोई नीतिगत मुद्दा सुप्रीम कोर्ट के पास जाता है तो वो कहता है ये मेरे अधिकार क्षेत्र से बाहर है, क्योंकि मैं क्या है, नीतिगत मुद्दों पर कोई कानून नहीं बना सकता हूँ। लेकिन अगर इसकी बात की जाए तो इस पर वो कानून बना सकता था, लेकिन केंद्र सरकार ने क्या कह के मना कर दिया कि ये सामाजिक मुद्दा है, आप इसमें हस्तक्षेप ना करें तो बेहतर होगा। चलो अब आगे देखते हैं। केंद्र सरकार ने गुरुवार को सुप्रीम कोर्ट में एक हलफनामा दाखिल कर marital rape को अपराध घोषित करने की जो मांग थी, इसकी याचिका का विरोध किया गया, क्योंकि अभी तक मांग क्या की जा रही थी, आप marital rape को अपराध घोषित कर दो और इसके लिए दंड जो है वो नया दंड एक तरीके से बात की जा रही थी, धारा सजा जो भी है इन सारी चीजों को बना दीजिए आप। marital rape को अपराध घोषित करने की जरूरत नहीं है क्योंकि इसके लिए कई अन्य सजाएं भारतीय कानून में ऑलरेडी मौजूद है। और यही बात कही जा रही थी कि जब पहले से सजाएं मौजूद हैं दहेज उत्पीड़न को लेकर के, हैरेसमेंट को लेकर के, तो फिर इसको अपराध घोषित करके नई सजाएं बनाने की जरूरत नहीं है, ऐसा केंद्र का सोचना है। और क्या केंद्र ने तर्क दिया यहाँ पर, उन्होंने बोला कि ये कानूनी नहीं सामाजिक मुद्दा है। इसके बावजूद अगर इसे अपराध घोषित करना ही है, आप करना ही चाहते हैं, तो ये सुप्रीम कोर्ट के अधिकार क्षेत्र में नहीं आता है, फिर तो इसकी नीति मैं बनाऊंगा। ठीक है, सरकार ने यह भी कहा कि सभी स्टेक होल्डर से पहले आप चर्चा कीजिए इसके बारे में, सबसे पूरे समाज से एक तरीके से आप क्या लीजिए, राय लीजिए, पहले इसके बारे में बात करिए और इसके बाद आप कहिए कि जो marital rape है ये अपराध है। देखिए, आप में से वर्तमान में बहुत सारे लोग देखते होंगे कि एक्स्ट्रा मैरिटल जो अफेयर्स हैं वो देखने को मिलते हैं आज के टाइम में, जो धीरे धीरे बहुत ज्यादा नॉर्मल होते जा रहे हैं। ठीक है, पहले ऐसा इसलिए होता था कि आप देखो कि बहुत कम उम्र में शादी हो जाती थी, नहीं पता चलता था, फिर उसके बाद लोगों की जो लाइकिंग्स हैं वो चेंज हो जाती थी। अभी ऐसा हो रहा है कि बहुत सारे जो मतलब एक जो कल्चर हमारे यहाँ एक तरीके से डेवलप होता जा रहा है, इस ये वाला कल्चर जिसकी मैं बात कर रही हूँ एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर का, और लिटरली ये कल्चर बहुत ज़्यादा डेवलप हो रहा है, जहाँ पर मेन रीज़न बताया जाता है कि सेक्सुअल डिजायर्स नहीं है, पति ट्रीट अच्छे से नहीं कर रहा है, रिस्पेक्ट नहीं दे रहा है, ये बहुत सारे इसके फैक्टर्स होते हैं। तो यहाँ पे ये कहा गया कि ये जब दो दंपति शादी करते हैं तो उनका निजी मामला होता है। ठीक है, वैसे और भी निजी मामले होते हैं, लेकिन यहाँ पर कोई महिला मान लीजिए कि उसको उसका पार्टनर ही पसंद नहीं आ रहा है, ठीक है, उसको उसका पार्टनर पसंद नहीं है, उसको कोई और अच्छा लगता है, तो ऑफ कोर्स सी बात है और ये नॉर्मल सी बात है कि वो अगर आ, वो जो उसका पति है उसके साथ कैसे भी आकर के उससे बात करेगा या फिर उससे संबंध बनाना चाहेगा तो उसको अच्छा नहीं लगेगा। कल को वो पत्नी जाकर के कोर्ट में ये कह दे कि ये मेरे साथ रेप करते हैं, मेरे साथ जबरदस्ती करते हैं, ठीक है, पति क्या समझता है शादी के बाद कि महिला क्या है, अब मेरा अधिकार है, मेरा हक है, इसके साथ मैं कुछ भी कर सकता हूँ। ये जो मानसिकता है ये गलत है कि मैं इसके साथ कुछ भी कर सकता हूँ। लेकिन हाँ, ये मानसिकता अगर मैं कहूँ कि पति ये सोचता है कि जो, जो महिला जिसके साथ मेरी शादी हुई है तो ये मेरा अधिकार है, ये सही है कि ये आपका अधिकार है, ये आपकी महिला है, आप इसके साथ रहते हैं, आप इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी उठा रहे हैं। महिलाएं भी अब पुरुषों की रिस्पॉन्सिबिलिटी उठा रही हैं, थोड़ा थोड़ा जो जनरेशन है वो आपकी चेंज हो रही है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप उसके ऊपर चीजें थोप सकते हो।
महिलाओं में ये ज्यादातर चीजें अब के केसेस में देखने को मिलती हैं कि जो महिलाएं हैं वो किसी और की तरफ बहुत ज्यादा अट्रैक्ट है, इसलिए उनको उनका पति अच्छा नहीं लग रहा है। जब उनके साथ वो किसी भी तरीके के संबंध के बारे में बात करते हैं तो वो मना कर देती हैं, ठीक है। तो ये वाली जो चीजें एक सिनेरियो क्रिएट होता है ना, तो इसमें कई बार महिलाओं की गलती होती है और उसके बाद पुरुष जो है इसमें पिस जाते हैं। ऑन the other hand यदि मैं बात करूं तो क्या होता है, कई बार पुरुषों की गलती होती है जहां पर महिलाओं के साथ गलत हो रहा होता है। तो यहाँ पर दोनों तरीके के मामले हमें देखने को मिलते हैं, यानी कि कहीं पर महिलाओं की गलती है, कहीं पर पुरुषों की गलती है, जहां पर एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स और ये सारी चीजें हमें दिखाई दे रही है। कई बार परिवार वाले बिना मर्जी के शादी कर देते हैं तो उसके बाद और भी ज्यादा चीजें देखने को मिलती है। मैं आपको एक रियल इंसिडेंट बताऊंगी। मेरी फ्रेंड थी जिसका नाम मैं नहीं बताना चाहती, दे आर फ्रॉम महाराष्ट्र। वो लोग आठ साल से, आठ साल हो गए थे उनको शादी को, ठीक है, आठ साल से साथ में थे, लेकिन वो साथ नहीं रहते थे। घर वालों के नजर में वो लोग साथ रहते थे। उन्होंने टू बी एच के रूम ले रखा था, अलग अलग रहते थे। जो लड़की थी उसने अलाउ कर रखा था अपने हस्बैंड को कि ठीक है आपको जो गर्लफ्रेंड बनानी है बनाओ, लेकिन आप मेरे को ना टच करो ना मेरे को छुओ, हम दोस्त बन के रह सकते हैं, वो मुझे मंजूर है, आप मुझे पसंद नहीं हो, मेरे घर वालों ने आपके साथ शादी करी है, बस मैं इसलिए आपके साथ रह रही हूँ, दैट्स इट, सिर्फ इतना था। और वो उसको डाइवोर्स भी नहीं देती थी, क्योंकि वो कहती थी कि मेरे फैमिली वाले थोड़ा सा है वो परेशान हो जाएंगे कि डाइवोर्स हो गया और हमारे घर में डाइवोर्स जैसी चीजें होती नहीं। तो सोचिए एक महिला कितनी हद तक मजबूर हो जाती है अपनी फैमिली के लिए, ठीक है। फाइनली उसका हस्बैंड जो आठ नौ साल बाद वो इतनी हिम्मत जुटा पाती है अपने घर में कहने की कि मुझे इनके साथ नहीं रहना है। और रीजन क्या था शादी करना क्यों नहीं पसंद था, क्यों वो उसके साथ नहीं रहना चाहती थी, क्योंकि वो जो लड़का था एक्चुअली वो साइंटिस्ट था, बहुत अच्छी खासी सैलरी थी, पैसा वैसा सब कुछ था, वो हाइट में थोड़ा कम था और उसको पसंद नहीं था, उसके फीचर्स उसको अच्छे नहीं लगते थे, उसको उसको देख करके वो फीलिंग नहीं आती थी हस्बैंड वाली, तो इस तरीके से वो उसके साथ रहती ही नहीं थी। बहुत सारी प्रॉब्लम उसने फेस करी और फाइनली जा करके नौ साल बाद उसके अंदर इतनी हिम्मत आई कि उसने फैमिली में कहा कि मुझे इससे डाइवोर्स लेना है, मेरा इनके साथ आज तक कुछ भी नहीं है और ना ही कभी था, और मैंने इनको अलाउ कर दिया कि आप किसी के साथ भी शादी कर लीजिए। और फाइनली वो हस्बैंड जो था उसकी गर्लफ्रेंड थी, बाद में शादी के बाद अपनी बीवी की मर्जी से उसने जो गर्लफ्रेंड बनाई थी उनके साथ उन्होंने शादी करी। तो ये वाला जो हमारा समाज है ना, जहां पर हमें ये लगता है कि यार एक डाइवोर्सी का टैग लग जाएगा हमारे ऊपर या ये सारी चीजें हो जाएंगी, तो कई बार रिश्ते इस तरीके से खिंचते रहते हैं, ना चाहते हुए भी रिश्ते बहुत लंबे समय तक खिंच जाते हैं। और जब आप देखते हो कि आठ या नौ साल हो जाते हैं, डिवोर्स लेने में भी दिक्कत होती है कि नौ साल फिर आप कैसे साथ रह रहे थे। तो ये वाली प्रॉब्लम्स हमारे समाज को फेस करनी पड़ती हैं आज के टाइम में। आप में से बहुत सारे लोग होंगे जो इन चीजों को समझ रहे होंगे। केंद्र सरकार ने क्या तर्क दिया है? संसद ने पहले ही विवाह के अंदर शादीशुदा महिला की सहमति की सुरक्षा करने की कई उपाय कर रखे हैं, जैसे कि आपके पास है आईपीसी सेक्शन 498 ए, जिसके तहत शादीशुदा महिला से क्रूरता बर्दाश्त नहीं करी जाएगी, अगर ऐसा कोई करता है तो सजा का प्रावधान है। इसके बाद है आपका महिला की अस्मिता का उल्लंघन करने के खिलाफ ऑलरेडी कानून है, घरेलू हिंसा से बचाव 2005 का कानून बना हुआ है। तो जब हमारे पास ये कानून है तो हमें नए कानूनों की आवश्यकता नहीं है, ऐसा केंद्र सरकार कह रही है। आगे उसने क्या बोला, देखिए, शादी में महिला की सहमति खत्म नहीं होती है।
केंद्र ने यह स्वीकार किया है कि शादी के बाद भी महिला की सहमति का महत्व खत्म नहीं हो जाता है और महिला की गरिमा के किसी भी तरह के उल्लंघन पर आरोपी को सजा दी जानी चाहिए। साथ ही केंद्र ने यह भी कहा कि शादी के रिश्ते के बाहर इस तरह की घटनाएं होती हैं तो उनका नतीजा शादी के रिश्ते में होने वाले उल्लंघन से ही होता है। ये बात यहाँ पर कही गई। तो यहाँ पर यह बोला गया कि भाई जो पति पत्नी एक दूसरे से शादी करते हैं तो सेक्सुअल रिलेशनशिप बनाने की उम्मीद रहती है, दिस इज नेचुरल थिंग. और इसमें अगर कोई महिला जानबूझ करके ऐसा काम कर रही है, उसको मेंटली टॉर्चर कर रही है, पास आने से मना कर रही है, तो यहाँ पर हस्बैंड के पास ये चीजें हैं कि वो इस बेसिस पर डाइवोर्स भी ले सकता है। ये सरकार ने बना रखा है, ऑलरेडी कानून है, ठीक है। हालांकि ऐसी उम्मीदों के चलते पति को यह अधिकार नहीं मिलता कि वह पत्नी के साथ जबरदस्ती करे, बस ये अधिकार नहीं है। किसी भी पति को एंटी रेप कानून के तहत सजा देना गैर कानूनी जो है वो हो सकता है और ऐसा नहीं किया जाना चाहिए। Marital rape क्या है? देखिए, भारतीय न्याय संहिता की धारा 63 बलात्कार के अपवाद 2 के मुताबिक Marital Rape को अपराध नहीं माना गया है। यानी कि भारत में अगर पति पत्नी की सहमति या बिना सहमति के शारीरिक संबंध बनाता है तो उसे रेप नहीं माना जा सकता है। रीजन इज दैट कि वो शादी करके लाया है, the tag is there which is शादी, ठीक है। चलो आगे आते हैं। पत्नी की इजाजत के बिना उसके साथ संबंध बनाना हम मैरिटल जो रेप है उसमें कंसीडर करते हैं, ठीक है। आगे आते हैं, भारतीय न्याय संहिता की धारा 63 बलात्कार के अपवाद 2 के मुताबिक Marital Rape अपराध नहीं है और इसको लेकर के विचार विमर्श किया जा रहा है काफी लंबे समय से। आगे आते हैं, Marital Rape का मामला आखिर सुप्रीम कोर्ट पहुंचता कैसे? तो यहाँ पर दो निर्णय लिए जाते हैं। एक है आपका दिल्ली हाईकोर्ट के द्वारा जो कि 11 मई 2022 को लिया गया था और दूसरा हो जाता है आपका कर्नाटक हाईकोर्ट के द्वारा जो कि आपका 23 मार्च 2023 को निर्णय लिया गया। इन दोनों ही निर्णयों को चैलेंज किया जाकर के सुप्रीम कोर्ट में और फिर केंद्र सरकार ने बोला कि भाई ये गलत है, आप इस पर इस तरीके से कोई भी अपराध की कैटेगरी में रखना मैं सही नहीं मानता हूं क्योंकि इसके लिए ऑलरेडी हमारे पास कानून है। चलो, आपकी इस पर क्या राय है जो कि बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। आप युवा पीढ़ी हैं, आप में से बहुत सारे लोग हैं जो अभी आगे जाकर के शादी का प्लान कर रहे होंगे या फिर शायद कुछ शादीशुदा होंगे भी। आप इस पर क्या कहना चाहते हैं, जो आजकल की सिचुएशन है, जो सिनेरियो है, जो चीजें चल रही हैं, उसमें आपकी क्या राय है? चलिए, हाईकोर्ट ने दो जजों का अलग अलग फैसला, जस्टिस राजीव शकधर बोले कि Marital Rape को अपवाद कानून रद्द हो, ठीक है। जस्टिस सी हरिशंकर ने कहा कि यह अपवाद असंवैधानिक नहीं है, एक तो ये। दूसरा था जस्टिस एम नागप्रसन्ना थे, इनकी सिंगल बेंच ने कहा कि तथ्यों के आधार पर इस तरह के यौन हमले दुष्कर्म के लिए पति को पूरी छूट नहीं दी जा सकती है, विच इज गुड, नहीं दी जा सकती है, लेकिन हम पूरी तरीके से ये भी नहीं कह सकते हैं कि ये रेप है, ऐसा केंद्र सरकार का कहना है। चलो आगे आते हैं।
आगे यहाँ पर दिल्ली हाईकोर्ट का मामला था 2022 का, जहाँ पर एक महिला ने पति के खिलाफ जबरन शारीरिक संबंध बनाने की जो याचिका दायर करी थी। इसके बाद इसको वैवाहिक बलात्कार के अपवाद को रद्द करने का यहाँ पर समर्थन किया गया था और उसके बाद में बोला गया था कि ये जो चीजें आप कर रहे हो that is असंवैधानिक है। इसी तरीके से कर्नाटक हाईकोर्ट का था जो मैंने अभी आपको बता दिया। अब आगे आ जाते हैं, याचिकाकर्ताओं ने BNS की धारा 63 से अपवाद हटाने के लिए तीन तर्क दिए। वो तीन तर्क आखिर क्यों दिए गए थे और क्या थे, ये समझ लेते हैं। ये समानता नागरिक पूर्ण जीवन, सेक्सुअल पर्सनल जीवन में स्वतंत्रता के अधिकार के खिलाफ है, ऐसा यहाँ पर कहा गया था। दूसरे यहाँ पर जो पॉइंट रखा गया that is कि marital rape को अपराध नहीं मानना विवाहित और अविवाहित महिलाओं के बीच अंतर पैदा करना है, which is right, ये सच में सही है। आगे आ जाते हैं, कानून में ये प्रावधान संविधान लागू होने से पहले जोड़ा गया था, ऐसे में अब इसकी जरूरत नहीं है क्योंकि समय क्या है धीरे-धीरे परिवर्तित हो जा रहा है। समय के साथ सरकार ने बहुत सारे कानूनों को रिप्लेस किया है, तो वर्तमान में इसको रिप्लेस करने की जरूरत है। चलो, marital rape को अपराध मानने से इनकार कर चुकी है भारत सरकार, जो कि 2016 में ही ये बात कह दी थी और मोदी सरकार ने marital rape के विचार को खारिज कर दिया था। सरकार का कहना था कि देश की अशिक्षा, गरीबी, ढेरों सामाजिक रीति रिवाजों, मूल्यों, धार्मिक विश्वासों और विवाह को एक संस्कार के रूप में हम मानते हैं अपने भारत में, ठीक है। इससे समाज की मानसिकता जैसे विभिन्न कारणों से इसे भारतीय संदर्भ में लागू नहीं किया जा सकता है, क्योंकि ये क्या है, बहुत सारे परिप्रेक्ष्यों से जुड़ा हुआ है भारतीय समाज में। 2017 में सरकार ने marital rape को अपराध न मानने के कानूनी अपवाद को हटाने का विरोध किया था और सरकार ने तर्क दिया था कि marital rape को अपराध घोषित करने से विवाह की जो संस्था है वो अस्थिर हो जाएँगी और इसका इस्तेमाल पत्नियों द्वारा अपने पतियों को सजा के लिए किया जाएगा, क्योंकि इसका यूज गलत तरीके से किया जाने लगेगा। और ये मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि कई बार क्या होता है कि किसी महिला का यदि अफेयर है तो वो हमेशा यही कहेगी कि मुझे आपके साथ नहीं रहना है या फिर मुझे आप पसंद नहीं आ रहे हो या मुझे आपका टच अच्छा नहीं लगता तो मेरे से दूर हो। तो यहाँ पर एक पति की गलती नहीं है, क्योंकि उसको पता ही नहीं है कि उसकी पत्नी के बैक माइंड में क्या चीजें चल रही है और वो ऐसा बिहेवियर क्यों कर रही है, तो उसको वो टॉर्चर फील होने लगेगा। तो यहाँ पर पुरुष का जो है वो हैरेसमेंट होता हुआ दिखाई दिखाई देगा, ठीक है। तो इस तरीके से अगर उसने कभी बाई चांस मान लीजिए कि बहुत आवेग में आकर के उसके साथ कुछ भी किया, यदि उसको इंसिस्ट किया या कहते हैं ना फोर्स किया उस चीज के लिए, तो फिर वो कोर्ट चली जाएगी और कोर्ट जाकर के कहेगी इन्होंने मेरे साथ रेप किया है। तो यहाँ पर इसीलिए बोला जा रहा है कि अगर इसको आपने अपराध की श्रेणी में रखा तो आज के समय में इसका बहुत, बहुत ज्यादा गलत यूज होने वाला है, ठीक है। चलो आगे आ जाते हैं। केंद्र ने पिछले साल दिल्ली हाईकोर्ट के marital rape पर चल रही सुनवाई के दौरान कहा था कि अन्य देशों ने marital rape को अपराध घोषित कर दिया है, भारत को भी ऐसा करने की लेकिन जरूरत नहीं है, भारत ऐसा नहीं करेगा। चलिए, 19वीं सदी में इंग्लैंड में पहली बार इस marital rape के बारे में चर्चा की गई थी, क्योंकि बहुत सारे आप देखोगे देश दुनिया के ऐतिहासिक थे।
यहाँ पर एक जोनाथन हैरिंग की किताब थी जो थी कि फैमिली लॉ 2014, इसमें ऐतिहासिक रूप से दुनिया के ज्यादातर हिस्सों में धारणा थी कि पति पत्नी का रेप नहीं कर सकता है, क्योंकि पत्नी को पति की संपत्ति माना जाता है। 20वीं सदी तक अमेरिका और इंग्लैंड के कानून मानते थे कि शादी के बाद पत्नी का अधिकार जो है पति के अधिकार में सहमति हो जाती है, यानी कि यदि पति राजी है तो पत्नी राजी हो ही जानी चाहिए, ऐसा था। लेकिन उसके बाद देखोगे नारीवाद आपके आंदोलन शुरू होते हैं, लोगों, लोग एक दूसरे इंटरेक्ट करते हैं, मिलते हैं, बातें करते हैं, देन ये मुद्दा निकल करके आता है कि नहीं, ऐसा नहीं है। कई बार महिलाओं की इच्छा नहीं होती है लेकिन पुरुष उन पर अपनी इच्छाएं थोपते हैं। This is right, this is good, but इसका अदर तरीके से यूज किया जाना इज एक्सप्लॉयटेशन, जो हो सकता है अगर ये अपराध की श्रेणी में आ गया तो। चलो आगे आ जाते हैं। दुनिया के कितने देशों में marital rape अपराध है? सबसे पहले सोवियत संघ था, नाइनटीन नाइनटी, 1922 में इन्होंने घोषित कर दिया था कि marital rape अपराध है। इसके बाद सोवियत संघ के बाद 1932 में पोलैंड ने घोषित किया, ब्रिटेन ने 1991 में, अमेरिका ने 1993 में। 2019 तक दुनिया में 150 से ज्यादा देश ऐसे हैं जो marital rape को क्राइम घोषित कर चुके हैं। भारत समेत दुनिया के केवल 34 देश ऐसे हैं जहां पर marital rape अपराध नहीं है। और इन देशों में आप ये देखोगे कि यहाँ पर जो डाइवोर्स का रेट है वो बहुत ज्यादा है, पार्टनर्स फ्रीक्वेंटली चेंज किए जाते हैं, जिसको हम पश्चिमी कल्चर बोलते हैं, और ये इंडिया में विकसित हो जाएगा इसके बाद से। तो ये था आज के लिए जो आप हो, आई होप आप सभी को समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, and thank you so much.